तो दोस्तों, आज की वीडियो में जो भी टॉपिक मैं आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ, खास होने वाले हैं। अगर आपके पास भी एक कबाड़ है, यानी कि आप कबाड़ी समझते होंगे ये अगर कुछ चीज़ें आपके पास हैं तो इन्हें फेंकने से पहले आप वीडियो को ज़रूर देखिएगा। ये मुझे यकीन है कि आप कभी भी इन चीज़ों को फेंकोगे नहीं। तो यहाँ पर देखिए फ्रेंड, मैंने ये लिए हुए हैं और आप जानते होंगे कि ये क्या चीज़ है, मुझे बताने की ज़रूरत ही नहीं है। हाँ फ्रेंड, ये जो थ्रेड होती है, इनके धागे होते हैं ना, उसी के अंदर वाला खाली रील का बच जाता है, खाली रील जो बच जाती है ये वही है। तो देखिए इसका रीयूज हम कैसे कर सकते हैं, इसे रीयूज करेंगे हम चूल्हे में। तो यहाँ पर देखिए चूल्हे की जो हाइट होती है ना, मतलब कि थोड़ी कम होती है, और इसके नीचे क्या होता है, कॉकरोच, चूहे वगैरह ना घुस के बैठ जाते हैं, इनके छुपने के लिए उन्हें बहुत अच्छी सी जगह मिल जाती है और बहुत ही आसानी से वो उसके नीचे छुप जाते हैं। और ये होता है ना कि जब हम खाना बनाते हैं तो अगर कुछ भी चीज़ इसके नीचे गिरती है तो हम क्लीन करते हैं तो चूल्हे को उठा उठा कर ही क्लीन करते हैं। तो अगर आपको इनकी लंबाई थोड़ी ज़्यादा लगे, ऊंचाई ज़्यादा लगे चूल्हे की, तो आप इसे कट कर दीजिए, आधा आधा कट कर लीजिए अपने हिसाब से। फिर आप इसके नीचे आसानी से हाथ डालकर क्लीनिंग कर सकते हैं और बहुत ही अच्छा सा ऑप्शन है फ्रेंड इनको रीयूज करने का। इसकी अगली टिप्स भी बहुत अच्छी होने वाली है फ्रेंड। देखिए ये मैंने लिए हुए हैं धूप बत्ती के खाली पैकेट और साबुन के भी खाली पैकेट हम फेंक देते हैं, तो लेकिन इन्हें फेंकने से पहले आप देख लीजिएगा कि इनको हम रीयूज कैसे कर सकते हैं। कोई भी चीज़ कबाड़ नहीं होती है, कबाड़ वो तब होती है जब उसको हम बिल्कुल भी रीयूज ना कर पाएँ। तो इनका रीयूज हम कैसे करेंगे वो मैं आपको बताती हूँ। तो देखिए इसमें थोड़ी बहुत धूपबत्ती रह ही जाती है, इसमें से भी थोड़ी बहुत धूपबत्ती निकली है। अगर नहीं है इसके पैकेट के अंदर आपके नहीं निकलती है तो आप थोड़ी सी अलग से ले लीजिएगा। तो यहाँ पर मैं छोटी छोटी सी धूपबत्ती बना लेती हूँ ताकि मैं इन सब पैकेट के अंदर रख सकूँ। आप सभी को पता ही होगा फ्रेंड कि जब हमारी धूपबत्ती ख़त्म हो जाती है या अगरबत्ती का पैकेट हो वो भी चलेगा, तो इस पैकेट के अंदर ना बहुत ही अच्छी सी खुशबू आती रहती है। तो आप इन्हें फेंकिएगा मत, यूज में ले लीजिएगा। तो यहाँ पर यूज कैसे करना है वो मैं आपको बताती हूँ फ्रेंड। देखिए हमारे बच्चों का जो लंच बॉक्स होता है, तो जब हम उनमें खाना देते हैं बच्चों को, तो आपने नोट किया होगा जब टिफ़िन बंद रहता है दोपहर तक तो उसमें ना स्मेल आने लग जाती है, लहसुन प्याज की या फिर जो भी बनाते हैं हम देते हैं उसकी स्मेल आने लग जाती है। तो आप एक धूपबत्ती का पैकेट लंच को साफ़ करने के बाद, सुखाने के बाद उसमें रख दीजिएगा। आप पूरी रात के लिए इसे ऐसे ही रख कर छोड़ दीजिएगा और सुबह में जब आपको बच्चों को खाना देना हो तब आप इसमें इसे निकाल दीजिएगा और बच्चों को खाना दे दीजिएगा। तो इसी तरीके से आप इसको रीयूज कर सकते हैं और यकीन मानिए फ्रेंड, लंच बॉक्स के अंदर बिल्कुल भी बैड स्मेल आपके नहीं आएगी। फिर आप इसको दोबारा से वॉश करके फिर इसे अगले दिन भी रख सकते हैं।
अगला आइडिया है फ्रेंड, बहुत ही अच्छा है ये भी। तो यहाँ पर देखिए इसे हम कैसे यूज करेंगे। तो चाहे तो आप साबुत भी यूज में ले सकते हैं, लेकिन अगर आपके पास ज़्यादा पैकेट नहीं है तो फिर आपको फाड़ना ही पड़ेगा, जैसे मैं आपको यहाँ पर दिखाने वाली हूँ। तो यहाँ पर देखिए हमारे कपड़े कुछ ऐसे होते हैं घरों में, जैसे कि काफ़ी काफ़ी दिनों बाद उन्हें पहनने का मौका मिलता है, नंबर आता है पहनने का, या फिर कुछ ऐसे कपड़े होते हैं जो हम पहनते नहीं हैं, रखे रहते हैं, सीजन वाइज पहनते हैं यानी कि। तो आपके कपड़े कैसे भी, चाहे डेली में पहनने वाले हों चाहे फिर मतलब कभी-कभी पहनने वाले, तो आप उसमें ना इस तरीके से छोटे-छोटे टुकड़े कट कर दीजिएगा इस तरीके से, और उसमें धूपबत्ती चिपका दीजिएगा। देखो मैंने थोड़ी सी धूपबत्ती चिपका दी, और आप ना उसे कपड़ों की तह के बीच में रख दीजिएगा। तो आप खुद नोट करेंगे फ्रेंड, उसमें जो मतलब कि या तो सीलन की बदबू आने लगती है, या फिर रखे रखे कपड़ों में स्मेल आने लग जाती है, या फिर फंगस वगैरह भी लग जाता है। तो आप खुद नोट करेंगे कि इसमें से बहुत ही अच्छी सी भीनी भीनी सी खुशबू आपके कपड़ों के अंदर से आएगी, और इसमें जो चिट लगी हुई होती है उसे निकाल दीजिएगा। या फिर देखिए इस तरीके से कपड़े के अंदर भी आप डाल के रखेंगे तो इसमें बहुत ही अच्छी सी खुशबू आने वाली है। मेरा कहने का मतलब यही है, आप इसे गोदरेज में रख सकते हैं, बेड में रख सकते हैं, कपड़ों में जहाँ पे भी आपके कपड़े रखे रहते हैं वहाँ पर यूज कर सकते हैं। अगला टॉपिक होने वाला है फ्रेंड साबुन के खाली पैकेट को लेकर। इसका इस्तेमाल करेंगे हम जूतों में, क्योंकि आपको पता ही है फ्रेंड जब बच्चे स्कूल में जूते पहन के जाते हैं तो बैड स्मेल आने लगती है। और हम क्या करते हैं, मतलब रोज़ रोज़ तो मोजे धो नहीं पाते हैं, ये अब करें क्या, तो आप ये वाला पैकेट ले लीजिएगा साबुन का खाली, क्योंकि इसमें बहुत अच्छी सी खुशबू आती है। आप इस तरीके से जूते के अंदर रख दीजिएगा और फिर आप इसके ऊपर से चाहे मोजे रख सकते हैं, चाहे आप इस पैकेट को मोजे के अंदर रख सकते हैं। और दूसरा काम आपको ये करना है फ्रेंड, देखिए छोटे छोटे से जो टुकड़े हमारे घर में बच जाते हैं साबुन के, जिसे हम फेंक देते हैं वेस्ट समझकर, उन्हें आप सुखा के रख लीजिएगा। तो उन्हें भी आप इस तरीके से सूज के अंदर रख सकते हैं या डायरेक्ट फिर आप मोजे के अंदर भी डाल के रख सकते हैं। बस आपको ये नोट करना है, यानी कि ये बात ध्यान रखनी है कि साबुन बिल्कुल भी गीला ना हो। अब इन जूतों के अंदर से, सूज के अंदर से कोई भी बैड स्मेल नहीं आने वाली है। टिप्स छोटी सी है लेकिन बहुत ही ज़्यादा हेल्पफुल है फ्रेंड, हम लेडीज़ों के लिए हमारी सिरदर्दी होती है कि हम कामों को कैसे ईजी करें। अब अगली टिप्स भी होने वाली है फ्रेंड, ये भी जूतों से लेकर है। तो इसे करेंगे क्या हम, पॉलीथीन को या तो आप साबुत ले सकते हैं या फिर आप इसे कट भी कर सकते हैं। तो इसमें छोटे छोटे से जो टुकड़े हैं साबुन के, ये आप डाल दीजिए और इसकी एक पोटली सी आप इस तरीके से बांध दीजिए। तो यहाँ पर देखिए अब इसमें छोटे छोटे से आप कट लगा दीजिए या फिर आप पिन से भी इसमें छेद कर सकते हैं, वो आपकी मर्जी है। तो देखिए फ्रेंड, अब हम दोनों जूतों के लिए बना रहे हैं इसमें, चाहे तो आप इसे डायरेक्ट जूते के अंदर रख सकते हैं इस पॉलीथीन को, और एक दिन में ये ख़राब भी नहीं होने का, ये काफ़ी समय तक आपके चलते रहेंगे। या फिर आप इसे ना मोजे के अंदर डाल के रख सकते हैं। आप खुद नोट करेंगे कि जो मतलब कि इसके अंदर से एक बैड स्मेल सी आती है वो नहीं आएगी, यानी कि इसके अंदर खुशबू बनी रहेगी।
तो इस तरीके से फ्रेंड देखिए हम अपने कामों को बहुत ही आसान कर सकते हैं और अच्छे ढंग से कर सकते हैं। इसके अगला टिप्स होने वाला है फ्रेंड, देखिए बच्चों के ना जूते बहुत जल्दी ख़राब हो जाते हैं, गंदे तो होते ही हैं लेकिन ख़राब बहुत जल्दी हो जाते हैं, क्योंकि वो बच्चे ना जब पानी वानी पीते हैं तो उसके पानी के छींटे जाते हैं, यानी कि बच्चे भिगो भी लेते हैं। और बरसात के दिनों में तो आपको पता ही है बारिश के टाइम में ये जूते बहुत जल्दी ख़राब हो जाते हैं, क्योंकि पानी पड़ता है जूतों पर जैसे जैसे तो वैसे ही वो ख़राब हो जाते हैं। तो आपको करना क्या है, आपको कॉटन के ऊपर यानी कि तेल लेना है थोड़ा सा, यानी कि रुई के ऊपर मैंने थोड़ा सा तेल लिया है। अगर तेल खुशबू वाला है तो और अच्छी बात है। देखिए फ्रेंड, खुशबू वाला तेल मैं इसलिए बता रही हूँ क्योंकि आपको पता ही है ना कि खुशबू वाले तेल से जूतों के अंदर से यानी कि शूज़ के अंदर से जो बैड स्मेल आएगी तो वो नहीं आएगी। फिर दूसरा फ़ायदा इसका ये होने वाला है कि बच्चे से अगर पानी में भी भिगोएंगे शूज़ को तो वो जल्दी से ख़राब नहीं होंगे, क्योंकि तेल के ऊपर पानी नहीं रुकता है। और देखिए यहाँ पर बहुत ही अच्छे से मैंने ये जूते चमका दिए हैं और इसमें से बैड स्मेल जो है वो भी रिमूव हो जाएगी। आशा करती हूँ ये टिप्स आपको पसंद आई होगी फ्रेंड। अगर पसंद आई है तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। फिर मिलूंगी एक और नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए राम राम जी।